अभी हो चुका है टाइम खेतों में जाने का सो दोपहर के बज रहे हैं साढ़े तीन। तो जल्दी से चलते हैं कहाँ खेतों में और करते हैं जल्दी से काम को ख़त्म। तो अभी फ़िलहाल आज तीसरा दिन है, कल या परसों तक हम फ्री हो जाएँगे। तो आपको भी दिखाते हैं आज थर्ड लोकेशन कहाँ पे है हमारी। हाथ में है चाय और थर्ड लोकेशन पे जा रहा हूँ मैं। आप देख सकते हैं थर्ड लोकेशन आपको आगे जाके दिखाता हूँ। फ़िलहाल ये रास्ता देखिए। सो ये है हमारी थर्ड लोकेशन। सो पापा जो है वो बांध रहे हैं बंडल को। मोम है अभी थोड़ी देर रेस्ट कर रहे हैं। चाय पीने के बाद करेंगे काम को शुरू। तो आज वेदर देखिए थोड़ा सा क्लाउडी है। अभी पीते हैं चाय, उसके बाद काम करते हैं शुरू।
सो चाय पीने के बाद अभी काम को कर दिया मैंने शुरू। सो आज का जो वर्कआउट है वो शोल्डर प्लस लेग का वर्कआउट है। सो लेग का वर्कआउट इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि काफ़ी नीचे से बंडल लाने पड़ रहे हैं और ऊपर की तरफ को जाना है, तो इसलिए इसमें मेरा आज लेग वर्कआउट भी लग रहा है। सो आप जो सामने फैमिलीज़ मेंबर देख रहे हैं वो मेरे ताया जी हैं, वो फ्री हो चुके हैं अभी, आज ही फ्री हुए हैं। सो जल्दी से करते हैं काम को ख़त्म। काम करते करते मैंने लिया टाइम लैप्स शॉट जो कि मेरे दिमाग में काफ़ी दिनों से चल रहा था, तो आज एक परफेक्ट शॉट बना मेरा। सो आप देख सकते हैं पीछे चलते हुए बादल और साथ साथ में काम कर रहा हूँ मैं। सो फ़िलहाल काम को जल्दी से करते हैं ख़त्म क्योंकि रात होने वाली है।
अभी शाम के बज रहे हैं छः और आप धौलाधार रेंज का व्यू देखिए। मौसम आज बिल्कुल साफ़ और चाँद भी निकल आया ये देखिए। सो ऐसे कुछ कलर आपको देखने को मिलते हैं हर तरह के। फ़िलहाल के लिए अभी का जो काम है वो हो चुका है ख़त्म। सो कल आएंगे फिर से सुबह, जल्दी आएंगे क्योंकि अभी बस हमने वो जो है लोडेड करके रख दिए साइड में। गाड़ी वाला जो है हमारा वो आया नहीं आज क्योंकि उसको कहीं और पे काम था। तो सुबह जल्दी आएंगे, पाँच साढ़े पाँच के करीब हम आके घर ले जाएंगे। सो अभी मिलेंगे सीधा आपको डिनर में।
सो अभी हो गया है डिनर टाइम, तो डिनर टाइम में आपको दिखा देता हूँ कि क्या क्या मैंने आज लिया डिनर में। छोले माँ की दाल और घर का देसी माखन, चार रोटियाँ और एक हरी मिर्च। अगर टाइमिंग बताऊँ खाना खाने की तो अभी आठ बज रहे हैं। अभी हो चुका है टाइम दूध पीने का, तो बाहर मैं बैठा हूँ, आप देख सकते हैं मेरे पीछे चांद। सो मौसम है साफ़। तो मिलते हैं सुबह, सबको good night and bye bye, सबको thank you.